हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। तो जैसे आपको मालूम है कि हम लोग algebra का चैप्टर नंबर फाइव कर रहे हैं, जिसके अंदर जो क्वेश्चन है आपका, दो क्वेश्चन मैंने करा दिया है, ठीक है, और दो पार्ट भी हो चुका है। अगर वो पार्ट आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं। दूसरी बात, आपका telegram जो चैनल है हमारे चैनल का, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से जो नया अपडेट रहता है वो सब मिलता है आपको, और नोट्स वगैरह भी हम लोग वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं और आज का जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो स्टार्ट करेंगे। इससे पहले मैंने पहला और दूसरा दोनों कराया है, तो वीडियो आप ज़रूर देखें, ठीक है। तो बच्चों आपको मैं बताता चलूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, और ये दसवीं के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी नौवीं में अच्छे से किया तो दसवीं में आपको ज़रा भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप बहुत अच्छे से समझो इसको। यहाँ पे दो इक्वेशन दिए है, ये पहला इक्वेशन है और ये सेकंड वाला, ये फर्स्ट था और ये वाला सेकंड वाला। तो फर्स्ट सेकंड दोनों को नाम दे दो आप। तो पहला इक्वेशन जैसा लिखा है आप वैसे लिखोगे, स्टार्ट यहाँ पे ऐसा करोगे और आपको इस तरह से लिखना है three x minus five y, ठीक है, minus five y equal to sixteen. इसको इक्वेशन नंबर आप वन दे दो, ठीक है। अब दूसरा वाला जो इक्वेशन है इसको नंबर आप दो दे दो, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है, x minus three y equal to eight, ठीक है। अब दोनों जनरल फॉर्म में था तो जनरल फॉर्म में था तो हम लोग डायरेक्ट उसको नंबर दे दिए, पहला नंबर और दूसरा नंबर। इतना क्लियर हो गया। अब उसके बाद आपको क्या करना है, आपको चेक करना रहता है उसका कॉफिशिएंट। आपको क्या करना रहता है, कॉफिशिएंट चेक करना रहता है। देखो इसका कॉफिशिएंट कितना है, फाइव है, इसका कॉफिशिएंट थ्री है, इसका कॉफिशिएंट थ्री है, इसका कॉफिशिएंट कितना है आप देख सकते हो, वन है। तो मैं अगर बात करूँ बच्चों तो पहले देखो ये वाला पार्ट, अगर मुझे ये सॉल्व करना है, दो हिस्से में मैं डिवाइड कर रहा हूँ, एक ये वाला हिस्सा और एक दूसरा वाला पार्ट मैं इसमें डिवाइड करता हूँ, ठीक है। दो पार्ट दिख रहा है। अगर आपको दो पार्ट में डिवाइड करके मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आपको y वाला कैंसिल करना है, ठीक है, y वेरिएबल वाला सॉल्व करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों का कॉफिशिएंट सेम बनाना पड़ेगा। अगर आपको y वाला सॉल्व करना है तो कॉफिशिएंट सेम बनाना पड़ेगा। और इसी तरह थोड़ा सा मैं कैमरा सही कर लेता हूँ आपका, ठीक है, आई थिंक अब बरोबर दिख रहा है, हाँ। और अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ सेकंड पॉइंट, अगर मुझे x वाला कैंसिल करना है, x वाला कैंसिल करना है तो मैं क्या करूँगा, फिर इसका कॉफिशिएंट सेम बनाऊंगा, ठीक है। कॉफिशिएंट क्या होता है, जो वेरिएबल के साथ होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉफिशिएंट बोलते हैं। इतना क्लियर हो गया। तो यहाँ पे देखो इसका कॉफिशिएंट फाइव है, इसका फाइव, इसका थ्री है, इसका थ्री है और इसका वन है। तो ये वाला बनाना ज़्यादा आसान है कंपेयर टू इधर वाला, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे फिर क्या करना पड़ेगा, फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके बनेगा। बट यहाँ पे अगर आप इस इक्वेशन को, इक्वेशन नंबर सेकंड को अगर आप थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हो, अगर इक्वेशन नंबर सेकंड को थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री एक्स बन जाएगा, यहाँ पे थ्री एक्स बन जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, इक्वेशन सेकंड Multiply by multiply by three. Equation second को थ्री से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। अब जैसे ही मल्टीप्लाई करूँगा थ्री से तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री का मल्टीप्लाई हो जाएगा पूरे इक्वेशन में। इक्वेशन क्या है, पूरा इक्वेशन यहाँ पे लिख दो आप। क्या था इक्वेशन में, तो आप देखो यहाँ पे था x minus three y equal to eight. आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। आप जैसे ही बच्चों मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, थ्री का मल्टीप्लाई एक्स के साथ होगा, फिर थ्री का मल्टीप्लाई वाई के साथ होगा, फिर थ्री का मल्टीप्लाई एट के साथ होगा। तो ये हो गया थ्री एक्स हो गया आपका, और थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया आपका, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर हो गया। ये क्लियर हो गया, समझ में आया आपको कैसे मैंने लाया, ठीक है। आपने क्या किया, एक्स वाले का कॉफिशिएंट सेम बना दिया, एक्स वेरिएबल का कॉफिशिएंट सेम बना दिया, क्योंकि आगे इसको क्या करना था, हमें कैंसिल करना था। तो एक्स का सेम बनाया तो यहाँ पे भी देखो थ्री आ गया और यहाँ पे भी थ्री था, तो दोनों सेम बन गया। इसको अलग से एक नंबर दे सकते हो, है ना, इस इक्वेशन को अलग से एक नंबर दे सकते हो। इसको इक्वेशन नंबर आप थ्री दे दो, आपने थ्री दे दिया। अब थ्री वाले इक्वेशन का देखो वेरिएबल अगर मैं बात करता हूँ, है ना, थ्री वाला और ये इसकी बात कर रहा हूँ, कौन सा इक्वेशन, ये इक्वेशन फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाले की बात कर रहा हूँ और मैं थर्ड वाले की बात कर रहा हूँ। दोनों को कॉफिशिएंट देखो सेम है, थ्री वाला प्लस थ्री वाला दोनों सेम है क्या, आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। देखो यहाँ पे भी थ्री एक्स आ गया, यहाँ पे भी थ्री एक्स आ गया, दिख रहा है, यहाँ पे भी थ्री एक्स है बच्चों, यहाँ पे भी थ्री एक्स हो गया। इसका मतलब कॉफिशिएंट और वेरिएबल दोनों सेम है। जब कॉफिशिएंट और वेरिएबल दोनों ही सेम आ जाता है तो उस क्वेश्चन को फिर आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है, यानी दोनों इक्वेशन को आसानी से कैंसिल किया जा सकता है। तो हमें क्या बनाना रहता है, पहले वेरिएबल जो रहता है वेरिएबल का कॉफिशिएंट सेम बनाना रहता है ताकि वो कैंसिल किया जा सके। अगर कॉफिशिएंट सेम नहीं होगा तो कैंसिल नहीं होता है, ठीक है। तो इसके बाद आप क्या करोगे, आपको ऐड करना है। ये करने के बाद आपको एडिंग करना है, क्या ऐड करना है या सब्ट्रैक्शन करना है, एडिंग करना है या फिर सब्ट्रैक्शन करना है। अब सवाल होता है कि ऐड करें कि सब्ट्रैक्शन करें, वो मैं आपको समझाऊंगा। तो पहले मैं इक्वेशन लिख देता हूँ, three x minus five y plus sixteen, दूसरा है three x minus nine y twenty four. अब सवाल है कि इसको सब्ट्रैक्ट कर रहे कि क्या करना है, एडिंग करें, है ना, एडिशन करना है कि सब्ट्रैक्शन करना है, ये समझना है अपने को। तो यहाँ पे बच्चे अक्सर क्या करते हैं, गलती कर देते हैं। अब देखो इसमें क्या करना, आप आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कौन सा कैंसिल करना है, ये वाला कैंसिल होगा, है ना, ये वाला कैंसिल करना है क्योंकि इसका कॉफिशिएंट और वेरिएबल सेम है। तो देखो इसके आगे क्या प्लस, यहाँ पे भी प्लस दिख रहा है, इसके आगे प्लस, इसके आगे प्लस। जब दोनों का साइन जो सेम रहेगा तो हमेशा क्या करोगे आप, एडिशन करोगे। याद रखना, अगर दोनों का साइन सेम रहेगा, जिसको आपको कैंसिल करना है अगर उसका साइन सेम रहेगा तो आपको क्या करना है वहां पे, सॉरी एडिशन मैंने बोल दिया, गलत बोल दिया, सब्ट्रैक्शन करना। उस टाइम आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, याद रहेगा।
अगर दोनों का साइन सेम है तो आपको क्या करना रहेगा, सब्ट्रैक्शन करना रहेगा, ठीक है। तो आपने सब्ट्रैक्शन किया तो ये माइनस हुआ, तो जैसे ही माइनस होगा तो ये माइनस चेंज होकर क्या होगा, प्लस में चेंज हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे माइनस। बात समझ में आ गया आपको? जैसे ही माइनस करोगे तो ये माइनस चेंज होके प्लस में हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। जब क्या कर रहे हो आप, सब्ट्रैक्शन कर रहे हो तब, ठीक है। सब्ट्रैक्शन कब करना है, जब दोनों का साइन सेम होगा, जिसको कैंसिल करना है उसका साइन सेम होना चाहिए। अगर ये माइनस ये माइनस रहेगा, है ना, ऊपर माइनस नीचे माइनस रहेगा, तो क्या करेंगे, तब भी हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे, याद रहेगा। तब भी आपको क्या करना, माइनस करना है, जब साइन सेम रहेगा। और साइन अगर अपोजिट रहेगा, माइनस प्लस आ रहा है, तब हमेशा क्या करेंगे, प्लस माइनस आए, प्लस माइनस आए या फिर माइनस प्लस आए, तो हमेशा क्या करेंगे, प्लस करेंगे, एडिशन करेंगे। समझ में आ गया बात। अब यहाँ पे जैसे हमने माइनस किया तो क्या हुआ बच्चों, आप बताओ मुझे। देखो यहाँ पे माइनस माइनस जैसे करोगे आप तो ये थ्री प्लस और माइनस कैंसिल हो गया, ये प्लस में है ये माइनस में, तो नाइन में से फाइव गया तो कितना आ गया, फोर आ गया, ये फोर वाई आ गया। और ट्वेंटी फोर में से ये माइनस कर दो आपने, ट्वेंटी फोर में से जैसे ही हमने माइनस कर दिया तो कितना आ गया, देखो ये आ गया आपका एट आ गया, ठीक है। यहाँ पे साइन माइनस का है तो एट आ गया, तो ट्वेंटी फोर में से सिक्सटीन माइनस किया तो एट आ गया आपका। और साइन किसका आएगा, बड़े नंबर का, बिगर नंबर का, तो यहाँ माइनस है तो यहाँ पे भी माइनस लग जाएगा। इतना क्लियर हो गया। अब आगे आपको सॉल्व करना है। देखो ये फोर है, फोर दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो यहाँ कुछ नहीं, दोनों के बीच में मतलब क्या है, मल्टीप्लाई माना जाता है। तो फोर यहाँ पे मल्टीप्लाई में दूसरी तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में चले जाएगा, यहाँ पे जाके डिवाइड में हो गया। अब देखो फोर से कट जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, है ना। तो कितना आ गया, two upon one, two upon one का मतलब क्या होता है, वाई की वैल्यू कितनी आ गई, तो वाई की वैल्यू आ गई टू माइनस में। ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अब ये y की वैल्यू पुट कर दो, किस में पुट कर दो, किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, फर्स्ट में कर दो, सेकंड में कर दो, थर्ड में कर दो, जिसमें रखना है उसमें रख दो। तो मैं लिखता हूँ put y equal to minus two in equation, किस इक्वेशन में रखना है आप देख लो, इसमें से कौन सा इक्वेशन। अगर मैं पहले में रख देता हूँ कोई प्रॉब्लम नहीं, फर्स्ट में रख दो, in equation first, equation first, first में रख दिया हमने। तो जब फर्स्ट में रखोगे तो सभी चीज़ें सेम लिखना है आपको, three x minus five two sixteen. यहाँ पे किसका प्लेस है, है ना, देखो यहाँ पे जो था y का प्लेस यहाँ था फाइव के बाद, तो फाइव के बाद मैंने छोड़ दिया, वहाँ पे क्या लिखना है, y की वैल्यू लिखना है। तो y की वैल्यू कितना दी है, माइनस टू दिया है, तो यहाँ लिख दो माइनस टू, ठीक है। तो y के प्लेस पे क्या आ गया, माइनस टू, है ना। फाइव के बाद y का प्लेस था तो वहाँ पे क्या लिख दिया हमने, माइनस टू लिख दिया। अब आगे सॉल्व करना है इसको, क्या हो जाएगा, थ्री एक्स फाइव टू जा टेन, ये माइनस दोनों तरफ, यहाँ माइनस या माइनस, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो यहाँ होगा प्लस आपका, ठीक है। अब दस इधर पे है तो दूसरी तरफ जब शिफ्ट हो जाएगा तो इधर से जब दूसरी तरफ जाएगा तो क्या होगा, यहाँ प्लस में उस तरफ जाके माइनस हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस टेन हो गया, तो ये आ गया आपका six three x six by three, ठीक है। यहाँ पे सिक्सटीन में से टेन गया तो सिक्स आ गया, अब थ्री इधर आ गया तो डिवाइड में आ गया, तो ये थ्री टू जा सिक्स हो गया, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टू। तो हमारा सॉल्यूशन क्या हो गया, एक्स और टू, तो हम लोग लिख देंगे एक्स और वाई कितना आ गया, आप देख सकते हो कितना आया, माइनस टू और प्लस टू, ठीक है। प्लस टू लिखने की जरूरत नहीं, ये तो सॉल्यूशन है, ठीक है। तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे जो अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा, आ जाएगा आपका एक्स वाई इक्वल टू आ जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी है, टू है, तो यहाँ लिखोगे टू, और वाई की वैल्यू कितनी है आप देख सकते हो, वाई की वैल्यू हमने कहाँ निकाला था, ये वाई की वैल्यू है, ठीक है। वाई की वैल्यू कितनी, माइनस टू, तो यहाँ लिख दोगे माइनस टू। तो एक्स और वाई की वैल्यू आ गई, यही आपका मेन सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे इसको मैंने ब्रैकेट बना के लिख दिया और यहाँ पे लिख दिया देयरफॉर, देयरफॉर एक्स और वाई कितना आ गया, टू और माइनस टू आ गया, ठीक है। इस तरह से आप सॉल्यूशन लिख सकते हैं, समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लो आप, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। देखो अगला क्वेश्चन दिया है यहाँ पे, इसको कैसे करना है आपको, two y minus x equal to ten और ten x fifteen y equal to one zero five, दो इक्वेशन दिया है, नंबर दे दो, आप स्टार्ट करोगे यहाँ पे तो सबसे पहले टू वाई लिख दो, एक्स इक्वल टू ज़ीरो, ये नंबर वन दे दिया हमने। फिर उसके बाद ten x plus fifteen y equal to one zero five, इसको नंबर दे दो दो, ठीक है। बट यहाँ पे एक्स को पहले लिख दो आप, ये एक्स को हम पहले लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे एक्स को आपको पहले लिखना पड़ेगा क्योंकि आगे पीछे दिया है, तो एक्स को पहले लिख दो, two y equal to zero, इसको नंबर वन दो, ये अब सही है, ठीक है। एक्स पहले दिया था तो इसको जगह जो इसका शिफ्ट कर दिया हमने यहाँ पे ला दिया और वाई को बाद में रख दिया, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं आगे पीछे लिखने से। तो ये इस तरह से हो गया। अब देखो आगे क्या करना है हमको, मैंने बोला था कि आप इसके अंदर क्या करना रहता है, आपको चेक करना रहता है, जिसको कैंसिल करना रहता है, है ना, उसका जो कॉफिशिएंट सेम है क्या नहीं, है ना। जो वेरिएबल को आपको कैंसिल करना है उसका कॉफिशिएंट सेम नहीं। वेरिएबल क्या होता है, जो इंग्लिश के जो लेटर होते हैं वो क्या होते हैं, देखो एक्स वाई जो दिया है वो वेरिएबल होते हैं, उसके साथ जो जुड़ा रहता है वो क्या रहता है, कॉफिशिएंट। तो देखो यहाँ पे वाई का कॉफिशिएंट कितना है, टू, इस वाई का कॉफिशिएंट फिफ्टीन है, इसके साथ कॉफिशिएंट कुछ नहीं है एक्स के साथ, यानी माइनस वन माना जाएगा, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में मैंने बताया था आपको कि जिसको कैंसिल करना है, मान के चलो हमको ये कैंसिल करना है, ठीक है, तो इसके आगे दस है तो इसके आगे भी दस बनाना पड़ेगा। नीचे वाले के आगे देखो दस है सेकंड इक्वेशन में, है ना, कॉफिशिएंट कितना है, एक्स का कॉफिशिएंट टेन है, तो ऊपर वाले का भी कॉफिशिएंट आपको टेन बनाना पड़ेगा। तो क्या करना पड़ेगा, इक्वेशन फर्स्ट को जो अगर मैं टेन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये क्या बन जाएगा, टेन बन जाएगा, ठीक है। तो इक्वेशन फर्स्ट को आप टेन से मल्टीप्लाई करो, equation first multiply by ten. अब जैसे टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये टेन हो जाएगा। अब ब्रैकेट के अंदर ये लिख दोगे इक्वेशन जो रहेगा, क्या इक्वेशन है, तो यहाँ है minus x plus two y equal to zero, ये हो गया। आप मल्टीप्लाई किए तो ब्रैकेट ओपन होगा, जैसे मल्टीप्लाई करोगे टेन का मल्टीप्लाई इसके साथ, फिर टेन का मल्टीप्लाई इसके साथ होगा, लास्ट में टेन का मल्टीप्लाई जीरो के साथ होगा। जीरो से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करो तो जीरो ही आता है, ये आपको मालूम है। तो ये हो जाएगा ten minus x minus ten x twenty y ten zero हो जाएगा। इसको है ना आप सॉल्व करो, इसको नंबर थ्री दे दो आप, इसको आपने नंबर थ्री दे दिया, तो आपके पास दो आ गए, एक पहला जो था ये वाला, और इससे बना कौन सा, ये वाला बन गया थ्री वाला, है ना, इससे ये बन गया, है ना। अब सॉल्व करना है तो देखो सॉल्व करने के लिए ये वाला जो इक्वेशन है कौन सा, सेकंड वाला, सेकंड वाला और थर्ड का यूज़ करते हुए हम लोग सॉल्व करेंगे इक्वेशन को, किसको, सेकंड और थर्ड को, क्योंकि सेकंड वाले के इक्वेशन में जो कॉफिशिएंट जो है वेरिएबल एक्स का टेन है, और थर्ड वाले में वेरिएबल एक्स का कॉफिशिएंट कितना है, टेन है, ठीक है। अभी फर्स्ट वाले की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सॉल्व करो आप, तो क्या करोगे, क्या करना आपको, तो पहले दोनों इक्वेशन लिख दो, सॉल्व करना है तो यहाँ लिख दिया मैंने ten x fifteen y one zero five, दूसरा वाला ten x twenty y zero. अब क्या करना है, ऐड करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, क्या करना है, तो मैंने बताया था अगर साइन सेम रहेगा तो सब्ट्रैक्शन करना है और साइन अपोजिट रहेगा तो प्लस करना है। तो साइन देखो अपोजिट दिख रहा है, इसके आगे माइनस, माइनस लगा, इसके आगे प्लस लगा है, तो क्या लिखेंगे, जब साइन अपोजिट रहता है तो क्या करते हैं, एडिंग करते हैं, एडिंग इक्वेशन, इक्वेशन कौन सा, सेकंड और थर्ड, सेकंड और थर्ड को ऐड कर रहे हैं, second and third, second third को ऐड कर दिया हमने। और जैसे ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, ये देखो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, ये दोनों प्लस हो जाएगा, तो थर्टी फाइव आ गया आपका, थर्टी फाइव वाई और वन ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब क्या होगा, थर्टी फाइव उस तरफ शिफ्ट करोगे, इधर पे है तो मल्टीप्लाई में, देखो दोनों के बीच में क्या साइन है, माइनस प्लस कुछ भी नहीं है, यानी कि मल्टीप्लाई है, तो मल्टीप्लाई उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा y one zero five upon thirty five. अब किससे कट रहा है, किसके टेबल से कट रहा है, तो देखो फाइव के टेबल से कट रहा है, फाइव से वन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा वन, ठीक है। अभी और कट रहा है, बिल्कुल कट रहा है, तो किससे कट रहा है, सेवन से कट रहा है, कट कर दो सेवन से, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो क्या बचा, y equal to three upon one का मतलब क्या होता है, थ्री होता है, ठीक है। तो y की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। अब y की वैल्यू पुट करो किसी भी इक्वेशन में, तो मैं लिखूंगा put y equal to three in equation, किस इक्वेशन में रखना है, किसी में भी रख दो, है ना। चलो थर्ड वाले में भी रख सकते हो, फर्स्ट वाले में भी रख सकते हो, सेकंड वाले में भी रख सकते हो। तो फर्स्ट वाला इजी दिख रहा है तो मैं फर्स्ट वाले में रख देता हूँ, इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट में रख दिया आपने, ठीक है। तो जैसे ही फर्स्ट में रखा आपने तो क्या हो जाएगा आप मुझे बताओ, माइनस एक्स प्लस टू वाई, और वाई की वैल्यू कितनी आई, थ्री, तो वाई के प्लेस पे क्या लिखोगे, यहाँ पे थ्री लिख दोगे, तो वहाँ पे क्या लिखोगे हमें, यहाँ पे थ्री लिख दिया हमने। फिर उसके बाद क्या करोगे आप, बाकी सेम वैसे ही लिख दोगे, इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो हो गया, क्लियर। अब आगे सॉल्व करो, ये माइनस एक्स हो गया, थ्री टू या सिक्स हो गया, इक्वल टू ज़ीरो। अब सिक्स शिफ्ट करेगा उस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, इधर प्लस है तो उस तरफ जाने के बाद माइनस में हो जाएगा, तो ये माइनस सिक्स हो गया। अब दोनों तरफ माइनस दिख रहा है आपको, तो माइनस से माइनस कैंसिल कर दो, है ना, दोनों तरफ माइनस था तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो आंसर कितना है, एक्स इक्वल टू सिक्स आ गया आपका। तो ये आपका फाइनल आंसर है एक्स इक्वल टू सिक्स, है ना। तो मैं बोल सकता हूँ सॉल्यूशन हमारा क्या है, दो सॉल्यूशन है, क्या आ गया, एक्स और वाई जो है क्या क्या आया आप देख सकते हो, एक्स कितना आया हमारे पास सिक्स और वाई कितना आया थ्री, तो ये हमारा सॉल्यूशन हो गया, ठीक है। तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, इस तरह से बना दोगे।